हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी एकदम अच्छे होंगे और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम Class 10th Science का ch-6 chapter लाइफ प्रोसेस अपने टर्म 1 एग्ज़ाम के लिए रिवाइज करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं फिर। आपके चैप्टर का नाम है life processes. तो life processes क्या होते हैं? किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में होने वाला हर वो प्रोसेस जो उसकी लाइफ के लिए ज़रूरी है। क्या कहा मैंने? किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में जो भी प्रोसेस उसे ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी होता है ना, उसे लाइफ प्रोसेस कहा जाता है। So how can we define life process? हम कह सकते हैं all the processes, all the processes occurring, all the processes occurring inside the body of, inside the body of a living organism, living organism which are essential, which are essential to maintain its life, maintain its life. यानी कि किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में होने वाले वो सारे प्रोसेस जो उसे ज़िंदा रखने में मदद करते हैं, जो उसके ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी होते हैं, उन्हें हम लाइफ प्रोसेस कहते हैं। यहाँ हम inside the body of a living organism की बात कर रहे हैं। कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म अपनी बॉडी के बाहर भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें करता है जो उसके ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी होती हैं, रोटी, कपड़ा और मकान, राइट। पर हम उधर की बात नहीं कर रहे, हम सेलुलर लेवल पर, बॉडी के लेवल पर जो भी फंक्शंस होते हैं जो लिविंग ऑर्गेनिज्म के ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी होते हैं, उन्हें लाइफ प्रोसेस कहा जाता है। अब ये जो लाइफ प्रोसेस है ये चार मेजर टाइप के होते हैं जो हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में हो रहे होते हैं। सबसे पहला है NUTRITION. सबसे पहला लाइफ प्रोसेस है NUTRITION. ये जो life processes है ना, इनके बिना कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म अपनी लाइफ को इमेजिन भी नहीं कर सकता। अगर ये नहीं होंगे तो कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म भी नहीं होगा। पहला है NUTRITION, second is respiration, third life process is transportation, transportation and the last one is excretion. अब देखो क्या क्या होता है, बारी बारी से समझते हैं। NUTRITION यानी कि खाना खाना, आम भाषा में कहें NUTRITION यानी कि खाना खाना। हमारी बॉडी बहुत सारे छोटे छोटे सेल्स से मिलकर बनी होती है, राइट। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उन सभी की बॉडी छोटे छोटे सेल्स से बनी है। अब हर एक सेल में बहुत सारे फंक्शंस हो रहे होते हैं। हर एक सेल में कभी कुछ अंदर बन रहा होता है, कभी कोई प्रोटीन बन रहा होता है, कुछ सामान अंदर आता है सेल के, कुछ बाहर जा रहा होता है। ये जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं इन सबको करवाने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। अब सवाल ये है कि इस बॉडी को एनर्जी कहाँ से मिलती है यार? जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनकी बॉडी को एनर्जी कहाँ से मिलती है?
तो इसका सीधा सीधा जवाब है, एनर्जी हमें मिलती है फूड से। फूड इज़ एसेंशियल क्योंकि ये हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है और इसी एनर्जी से हमारी बॉडी के सारे काम होते हैं, सारे फंक्शंस होते हैं। और खाना खाना, खाने खाने के इसी प्रोसेस को और उससे निकलने वाली एनर्जी को यूटिलाइज करने के प्रोसेस को NUTRITION कहा जाता है। क्या कहा मैंने? Intake of food and utilising that food for various activities in the body, that process is known as NUTRITION. खाना खाना और उस खाने को यूटिलाइज करना, उसे हम NUTRITION कहते हैं। अब सवाल यह है कि हमारे खाने को एनर्जी कहाँ से मिलती है? हमारे फूड में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं और food has a lot of nutrients. ये बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं। न्यूट्रिएंट्स जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स है ना, हमारे खाने में कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं और बहुत सारा फैट भी होता है, है ना, विटामिन्स भी होते हैं हमारे खाने में और मिनरल्स भी होते हैं। तो ये सारे न्यूट्रिएंट्स क्या करते हैं, हमारी बॉडी को मेंटेन करते हैं, हमारी बॉडी की प्रॉपर फंक्शनिंग करते हैं। ये तीन जो चीज़ें हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और फैट, ये जैसे ही तुम्हारी बॉडी में जाती हैं, बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड कर देती हैं। पर विटामिन्स और मिनरल्स कोई एनर्जी प्रोवाइड नहीं करते, स्टिल ये हमारे सर्वाइवल के लिए, हमारी बॉडी की नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए, नॉर्मल ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो NUTRITION क्या होता है? खाना खाना और उससे एनर्जी ऑब्टेन करना, उसे हम NUTRITION कहते हैं। इतनी बात क्लियर है। अगला प्रोसेस है रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन यानी कि सांस लेना। हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए सांस लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिना सांस लिए कोई ज़िंदा नहीं रह सकता। बेसिकली सांस लेने से भी बहुत ज़्यादा क्लियर बात अगर हम करें तो इनटेक ऑफ ऑक्सीजन, बॉडी में ऑक्सीजन लेना और उसको फूड के साथ रिएक्ट करवाना रेस्पिरेशन कहलाता है। देखो क्या होता है, मैंने अभी तुम्हें बताया कि खाना खाने से बॉडी को एनर्जी मिलती है। अब ये एग्जैक्टली होता कैसे है, ध्यान से समझना, बहुत बेसिक बात है। तुम्हारी बॉडी बहुत सारे छोटे छोटे सेल्स से मिलकर बनी है, है ना, मानते हो ये बात? तो तो मान लो ये तुम्हारी बॉडी का एक सेल है, तुमने खाना खाया, फूड। अब ये जो फूड है बॉडी के हर एक सेल तक जाना चाहिए ना। जब बॉडी के हर एक सेल तक खाना जाएगा तब जाके तो सारे सेल्स काम कर पाएंगे, क्योंकि सबको एनर्जी की ज़रूरत है। तो क्या होता है, जैसे ही तुम खाना खाते हो वो खाना टूट टूट कर हर एक सेल के पास जाता है। तो ये खाना आया हर एक सेल के पास, मान लो ये एक सेल है तुम्हारा, तो यहाँ पर आया फूड। तुमने जो सांस ली, रेस्पिरेशन से सांस ली तुमने, ये ऑक्सीजन जो है ये भी तुम्हारे बॉडी के हर एक सेल के पास जाती है। तो कहीं से आ गई तुम्हारी बॉडी में जो सेल है उसके पास ऑक्सीजन। अब ये फूड और ऑक्सीजन ये रिएक्ट करेंगे।
ये फूड और ऑक्सीजन रिएक्ट करके बनाएंगे एटीपी और carbon dioxide which is a waste gas. और ये एटीपी क्या है? एनर्जी। और इसी एनर्जी से इस सेल के सारे फंक्शन हो पाएंगे। तो रेस्पिरेशन यानी कि ऑक्सीडेशन ऑफ फूड, ये खाने का जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन हुआ है, खाने का जो ऑक्सीडेशन हुआ है, इससे जो एनर्जी डिराइव हो रही है, इस प्रोसेस को, इस फूड के ऑक्सीडेशन वाले जो प्रोसेस है, इसी को हम रेस्पिरेशन कहते हैं। इतनी बात क्लियर है? NUTRITION यानी कि खाना खाना, रेस्पिरेशन यानी कि खाने का ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करा के एनर्जी निकलवाना। इतनी बात क्लियर है? अगला प्रोसेस है ट्रांसपोर्टेशन, यानी कि जैसे गाड़ी में ट्रांसपोर्टेशन होता है ना, ट्रांसपोर्ट करने के लिए हम बड़े-बड़े ट्रक्स का इस्तेमाल करते हैं, एक सामान को दूसरी जगह तक ले जाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम होता है ना। सिमिलरली हमारी बॉडी में भी जितनी भी इसेंशियल चीज़ें हैं वो हर एक सेल को चाहिए, क्योंकि सब सेल्स काम कर रहे हैं, हर एक सेल को इंपॉर्टेंट चीज़ें, इसेंशियल चीज़ें चाहिए। तो ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है, बॉडी में हर एक सेल तक जो भी ज़रूरी सामान है उसे पहुंचाना, उसे हम ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। जो भी तुमने खाना खाया उसको हर एक सेल तक पहुंचाना, जो भी तुमने सांस ली उसको हर एक सेल तक पहुंचाना, जितनी भी एसेंशियल चीज़ें हैं, जिसकी जगह, जिसका ठिकाना जहाँ पर है, उस चीज़ को अपने ठिकाने पर पहुंचाना ट्रांसपोर्टेशन का काम है, ठीक है। उसके बाद आता है एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन यानी कि तुम्हारी बॉडी में जो भी वेस्ट है उसे बॉडी से बाहर निकाल देना, ठीक है। अब जो वेस्ट होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है यूजलेस वेस्ट और एक होता है पॉइजनस वेस्ट। यूजलेस वेस्ट यानी कि ऐसा वेस्ट जिसकी तुम्हारी बॉडी को अब और ज़रूरत नहीं है। अगर वो वेस्ट तुम्हारी बॉडी में थोड़े समय रहता भी है तो भी उससे कोई नुकसान नहीं होगा एज सच, पर ज़्यादा समय तक नहीं रहना चाहिए, फिर उससे बहुत सारी बीमारियाँ और परेशानियाँ हो जाती हैं। पर अगर ये यूजलेस वेस्ट थोड़े समय के लिए बॉडी में रहता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एग्जाम्पल है तुम्हारी पॉटी, है ना, यूजलेस वेस्ट है, बॉडी उसे बाहर निकाल देती है, पर अगर कुछ समय तक थोड़े अंदर रह जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है उससे। और पॉइजनस वेस्ट होती है यूरिन। यूरिन में बहुत सारे ऐसे पॉइजन, पॉइजन्स होते हैं जैसे कि uric acid, urea, nitrogenous waste बहुत सारे यूरिन में होते हैं। अगर ये तुम्हारी बॉडी के अंदर रहेगी तो बॉडी को बहुत ज़्यादा हार्म करेगी, वो होते हैं पॉइजनस वेस्ट। तो यहाँ एक्सक्रीशन वाले प्रोसेस में पॉइजनस वेस्ट की बात हम यहाँ पर करेंगे और यूजलेस वेस्ट की बात हम NUTRITION में ही कर लेंगे। अभी सबसे पहले हम NUTRITION topic को पढ़ेंगे और इन सब चीज़ों को रखते हैं साइड पे, ठीक है। NUTRITION की बात करेंगे हम। हम्म, तो NUTRITION का मतलब क्या होता था? Intake of food and utilising that food to obtain energy, ठीक है, वो NUTRITION है।
अब हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का ना अपना अलग अलग तरीका है फूड को ऑब्टेन करने का। खाने से हमें एनर्जी मिलती है ना, तो खाना खाने का, NUTRITION लेने का सबका अपना अलग अलग तरीका है। कई सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपना खाना खुद ही बना लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर जैसे सिंपल इनऑर्गेनिक चीज़ों की मदद से अपना खाना खुद ही बना लेते हैं। ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम कहते हैं ऑटोट्रॉफ्स। क्या कहते हैं? ऑटोट्रॉफ्स। जो ऑर्गेनिजम्स अपना खाना खुद बना ले उन्हें कहते हैं हम ऑटोट्रॉफ्स, और इनके द्वारा जो मोड ऑफ NUTRITION फॉलो हो रहा है इसे हम कहेंगे autotrophic, autotrophic mode of NUTRITION. Autotrophic mode of NUTRITION. भाई इनका तरीका है NUTRITION ऑब्टेन करने का, ये खुद से ही बना लेते हैं अपना खाना। तो जो ऑर्गेनिजम्स खुद से अपना खाना बनाते हैं उन्हें हम ऑटोट्रॉफ्स कहते हैं, और उनके द्वारा होने वाले मोड, मतलब जो NUTRITION का प्रोसेस है पूरा, उसे हम ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION कहते हैं। ये तो खुद से अपना खाना बनाते हैं। एक और होते हैं जो खुद से अपना खाना नहीं बना पाते, ये अपने खाने के लिए किसी और के ऊपर डिपेंड रहते हैं। ये ऑर्गेनिजम्स फॉलो करते हैं हेट्रोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION, और इन ऑर्गेनिजम्स को हम हेट्रोट्रॉफ्स कहते हैं। हेट्रोट्रॉफ्स ये करते हैं follow heterotrophic mode of NUTRITION. क्या कहा मैंने? NUTRITION लेने का सबका अपना अपना तरीका है। कई सारे जो अपना खाना खुद से बना लेते हैं उस मोड ऑफ NUTRITION को ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION कहते हैं। कुछ होते हैं जो किसी और के ऊपर डिपेंड करते हैं, उस मोड ऑफ NUTRITION को हम कहते हैं हेट्रोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION. इतनी बात क्लियर है? जो organisms autotrophic mode of NUTRITION को फॉलो करें उन्हें ऑटोट्रॉफ्स कहते हैं, जो हेट्रोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION को फॉलो करें उन्हें हेट्रोट्रॉफ्स कहते हैं। ऑटोट्रॉफ्स कौन-कौन होते हैं? ऑटोट्रॉफ्स होते हैं आपके प्लांट्स और कुछ बैक्टीरिया। प्लांट्स और कुछ बैक्टीरिया। प्लांट्स फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करते हैं, बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं। प्लांट्स क्या करते हैं? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस की मदद से अपना फूड खुद ही बना लेते हैं। धूप में खड़े रहते हैं, एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ज़मीन से लेते हैं पानी, और इनके अंदर क्लोरोफिल होता है, एक ग्रीन पिगमेंट जो कि सनलाइट को ट्रैप करने का काम करता है। क्लोरोफिल सनलाइट को ट्रैप करता है, सनलाइट से एनर्जी मिलती है, सनलाइट से जो एनर्जी मिलती है उस एनर्जी की मदद से ये अपना खाना खुद बना लेते हैं। फोटोसिंथेसिस करते हैं प्लांट्स। फोटोसिंथेसिस क्यों कहा गया है? फोटो यानी कि लाइट, सिंथेसिस यानी कि बनाना। प्लांट्स लाइट की मदद से अपना खाना बनाते हैं, इसलिए इस प्रोसेस को फोटोसिंथेसिस कहा जाता है। प्लांट्स तो करते हैं फोटोसिंथेसिस। अब बैक्टीरिया क्या करते हैं? कई सारे बैक्टीरिया कीमोसिंथेसिस करते हैं।
कीमोसिंथेसिस यानी कि केमिकल्स से अपना खाना बना लेते हैं। कई सारे बैक्टीरिया जैसे कि आयरन बैक्टीरिया और सल्फर बैक्टीरिया, ये बैक्टीरियाज क्या करते हैं, हमारे एटमॉस्फेयर में बहुत सारे ऑर्गेनिक चीज़ें मौजूद हैं, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक बहुत सारे सब्सटेंसेस मौजूद हैं। तो क्या होता है, अगर किसी भी ऑर्गेनिक चीज़ का ऑक्सीडेशन हो रहा है ना, अगर अगर मान लो यहाँ पर कोई बैक्टीरिया है, ठीक है, और इसके आसपास किसी भी ऑर्गेनिक चीज़ का ऑक्सीडेशन हो रहा है, यानी कि any anything is reacting with oxygen to form energy, ठीक, तो ये बैक्टीरिया इस एनर्जी का इस्तेमाल कर लेता है अपने लिए खाना बनाने के लिए। यहाँ पर ये बैक्टीरिया क्या कर रहा है, केमिकल्स का इस्तेमाल कर रहा है अपना खाना बनाने के लिए। तो तो इसलिए हम इसे कीमोसिंथेसिस कहते हैं। कीमोसिंथेसिस यानी केमिकल्स की मदद से अपने खाने को सिंथेसाइज करना। यहाँ पर दोनों ही प्रोसेस खुद से अपना फूड ऑब्टेन कर रहे हैं। फोटोसिंथेसिस में प्लांट्स अपना खाना खुद बना रहे हैं और कीमोसिंथेसिस प्रोसेस करके बैक्टीरिया अपना खाना खुद बना रहे हैं। इसलिए ये दोनों ही ऑटोट्रॉफ्स हैं, क्योंकि खाना खुद से बना रहे हैं, किसी और के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहे। तो ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION में हमें कीमोसिंथेसिस नहीं पढ़ना इस चैप्टर में, हम आगे फोटोसिंथेसिस डिस्कस करेंगे। हम पढ़ेंगे ना कि प्लांट्स कैसे अपना खाना ऑब्टेन करते हैं, तब हम फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक। चलो अब हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION में वो सभी ऑर्गेनिजम्स आते हैं जो खुद से अपना खाना नहीं बना पाते। खुद से अपना खाना नहीं बना पाते तो ये क्या करते हैं, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को पकड़ लेते हैं जो खुद अपना खाना बनाते हैं। जैसे कि प्लांट्स हो गए, प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं तो ये क्या करते हैं, प्लांट्स को ही खा लेते हैं। या तो ये ऐसे एनिमल्स को खा लेते हैं जिन्होंने कभी प्लांट्स को खाया हो। देखो तो कई सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो डायरेक्टली प्लांट्स को खा लेते हैं, उन्हें हम कहते हैं हेटेरोट्रॉफ्स। जो प्लांट्स खाते हैं उन्हें हम हेटेरोट्रॉफ्स कहते हैं ना, बचपन में हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं, राइट। कई सारे ऐसे होते हैं जो एनिमल्स को खा लेते हैं, फ्लैश खा लेते हैं एनिमल्स का, उन्हें हम कार्निवोर्स कहते हैं। और जो प्लांट्स और एनिमल्स दोनों ही खा ले उसे हम ओमनीवोर्स कहते हैं, राइट। प्लांट्स ने अपना खाना खुद से बनाया था तो प्लांट्स को ये हेटेरोट्रॉफ्स खा लेते हैं, तो इन, इनकी बॉडी में एनर्जी चली जाती है क्योंकि प्लांट्स ने खाना बनाया था ऑलरेडी, तो वो खाना इनकी बॉडी में चला गया, इनको खाना मिल गया। कार्निवोर्स क्या करते हैं, इनको ही खा लेते हैं। सॉरी सॉरी यहाँ पर हर्बीवोर्स होगा, मैंने गलती से हेटेरोट्रॉफ्स लिख दिया। हर्बीवोर्स जो ग्रीन प्लांट्स को खाते हैं उन्हें हर्बीवोर्स कहते हैं। तो प्लांट्स को हर्बीवोर खा लेते हैं, प्लांट्स ने बहुत सारी एनर्जी बनाई थी, हर्बीवोर्स की बॉडी में चली जाती है एनर्जी। अब कार्निवोर्स क्या करते हैं, ये हर्बीवोर्स को खा लेते हैं। इसको एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं कि मान लो एक प्लांट है, और एक डियर है और एक लायन है। प्लांट ने अपना खाना खुद बनाया फोटोसिंथेसिस करके बड़े मेहनत से। इसने carbon dioxide, water, sunlight, chlorophyll सबका इस्तेमाल करके फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से अपना खाना खुद से बना लिया। अब इसके पास खाना है, प्लांट ने अपना खाना अपनी बॉडी के अंदर स्टोर करके रखा है। डियर आएगा, ये प्लांट का खाना खा लेगा, डियर की बॉडी में चले गया फूड। लायन आएगा, डियर को खा लेगा। अब लॉयन की बॉडी में चले गया फूड, तो उसके रिक्वायरमेंट्स पूरे हो गए। तो हेटरोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION भी तीन टाइप के होते हैं, यानी कि जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं, तीन तरीके से दूसरे के ऊपर डिपेंड करके अपना खाना ऑब्टेन करते हैं। इसको रब करते हैं फिर समझते हैं। तो हेटरोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION में सबसे पहला मोड है holozoic mode of NUTRITION। Holozoic mode of NUTRITION में क्या होता है, ऑर्गेनिजम्स अपना खाना खाते हैं और बॉडी के अंदर उनका उस खाने का ब्रेकडाउन होता है। जब ये खाना खाते हैं तो ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म में अपना खाना खाते हैं, ये कॉम्प्लेक्स फूड आइटम्स खाते हैं और जाके बॉडी के अंदर इस खाने का ब्रेकडाउन हो जाता है और इस टूटे हुए खाने से, इस ब्रेकडाउन हुए हुए खाने से इनको एनर्जी मिल जाती है। तो होलोजोइक मोड ऑफ NUTRITION वो होता है जिसमें कि ऑर्गेनिजम्स कॉम्प्लेक्स फूड आइटम्स खाते हैं और बॉडी के अंदर जाके उस फूड का ब्रेकडाउन होता है। दूसरा मोड ऑफ NUTRITION है सैप्रोट्रॉफिक या saprophytic. Saprophytic mode of NUTRITION वो है जिसमें कि ऑर्गेनिजम्स डेड और डिकेइंग यानी कि सड़े गले चीज़ों के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने खाने के लिए। बहुत सारे बैक्टीरिया हो गए, ईस्ट हो गए, फंगाई हो गए, ये सारे सैप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION को फॉलो करते हैं। मान लो कोई भी जानवर सड़ गया, गल गया, ठीक है, ज़मीन पे पड़ा हुआ है, तो ये सैप्रोट्रॉफ ऑर्गेनिजम्स उसके ऊपर उग जाएंगे। मान लो ये सैप्रोट्रॉफ्स ऑर्गेनिज्म उसके ऊपर उग गए। अब ये जो डेड एनिमल है या डेड प्लांट है, सैप्रोट्रॉफ्स ना इन्हीं को सड़ाएंगे और है ना बॉडी के बाहर, अपनी बॉडी के अंदर नहीं, बॉडी के बाहर इन बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स को छोटा छोटा तोड़ेंगे और फिर इन्हें अब्जॉर्ब कर लेंगे, ठीक है। और ये कॉम्प्लेक्स जो मॉलिक्यूल्स टूटे हैं, जब ये टूट के छोटे हो जाते हैं, इन्हें सैप्रोफाइट्स अब्जॉर्ब कर लेते हैं और इनकी बॉडी को एनर्जी मिल जाती है। तो सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ NUTRITION और होलोजोइक में एक मेजर डिफरेंस है। होलोजोइक में बॉडी के अंदर कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल छोटे छोटे टूटते हैं, सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ NUTRITION में बॉडी के बाहर ही ईस्ट और फंगाई कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स को छोटे छोटे पार्ट्स में तोड़ देता है, फिर उसे अब्जॉर्ब करता है, ठीक। तीसरा मोड ऑफ NUTRITION है parasitic mode of NUTRITION।
इसमें कोई ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म की बॉडी के ऊपर रहेगा या तो बॉडी के अंदर रहेगा, पर उसे कोई हार्म नहीं पहुंचाएगा और चुपचाप उससे अपना NUTRITION लेता रहेगा। जैसे कि मच्छर हो गया, मच्छर आता है, हमें काटता है और खून लेके चले जाता है, कुछ करता है हमारा? कुछ भी नहीं करता। तो वहाँ पर क्या हुआ, हमें कोई नुकसान नहीं हो रहा है। तो मच्छर क्या हो गया, एक पैरासाइट हो गया, वो आया और हमसे हमारा ब्लड लेकर चला गया चुपचाप। जैसे कि जूँ होती है सर में, हमारी बॉडी के ऊपर रहती है परमानेंट, हमसे ही अपना NUTRITION लेती है पर हमें कुछ नुकसान नहीं पहुंचाती। तो ऐसे मोड ऑफ NUTRITION को हम पैरासाइटिक मोड ऑफ NUTRITION कहते हैं। अभी तक हमने बहुत कम चीज़ें डिस्कस करी हैं। सबसे पहले हमने देखा लाइफ प्रोसेस क्या होते हैं, वो प्रोसेस जो ज़रूरी है हमारी लाइफ को मेंटेन करने के लिए। चार मेजर लाइफ प्रोसेस होते हैं, NUTRITION, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्टेशन और एक्सक्रीशन। NUTRITION यानी कि खाना खाना, रेस्पिरेशन यानी कि खाने का ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करा के एनर्जी प्रोवाइड करवाना, ट्रांसपोर्टेशन यानी कि हर एक सेल तक जितनी भी एसेंशियल चीज़ें हैं उनको पहुंचाना, एक्सक्रीशन यानी कि बॉडी से वेस्ट को बाहर निकालना। अभी हम बाकी सब नहीं पढ़ रहे, सिर्फ और सिर्फ NUTRITION को डिस्कस कर रहे थे। NUTRITION यानी कि इनटेक ऑफ फूड और यूटिलाइजिंग इट। सब ऑर्गेनिजम्स अपने अपने तरीके हैं, सबके अपने अपने खाने खाने के। तो कुछ ऐसे होते हैं जो अपना खाना खुद बना लेते हैं, उन्हें हम कहते हैं ऑटोट्रॉफ्स, और उस मोड ऑफ NUTRITION को ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION कहते हैं। सेकेंड मोड ऑफ NUTRITION है हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION। इसमें ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं, अपना खाना खाने के लिए किसी और के ऊपर डिपेंड करते हैं। ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION में खुद से अपना बना लेते हैं खाना। खुद से अपना खाना बनाने के दो तरीके हैं, या तो फोटोसिंथेसिस करो यानी कि लाइट की मदद से अपना खाना बनाओ, या तो कीमोसिंथेसिस करो यानी कि केमिकल्स की मदद से अपना खाना बनाओ। तो प्लांट्स फोटोसिंथेसिस करते हैं, बल्कि कुछ बैक्टीरिया कीमोसिंथेसिस करते हैं। हमने कहा कि कीमोसिंथेसिस हमें नहीं पढ़ना, फोटोसिंथेसिस हम आगे पढ़ेंगे। फिर हमने हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION को डिस्कस किया, जिसमें हमने देखा कि ऑर्गेनिजम्स जो दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने खाने के लिए, उस मोड ऑफ NUTRITION को हम हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION कहते हैं। हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION तीन टाइप के होते हैं, होलोजोइक, सैप्रोफाइटिक और parasitic. Holozoic mode of NUTRITION यानी कि जिसमें हम कॉम्प्लेक्स फूड आइटम्स खाते हैं और वो हमारी बॉडी के अंदर जाके टूट टूटते हैं, ब्रेक डाउन होते हैं, जिससे कि हमें एनर्जी मिलती है। सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ NUTRITION यानी कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जो सड़े गले खाने के ऊपर डिपेंड करते हैं, वो बॉडी के बाहर ही उस खाने को छोटे छोटे पार्ट्स में तोड़ते हैं, उसका अब्जॉर्प्शन कर लेते हैं, उनसे एनर्जी ऑब्टेन कर लेते हैं। फिर पैरासाइटिक मोड ऑफ NUTRITION में कौन आते हैं? वैसे ऑर्गेनिजम्स जो तुम्हारी बॉडी के ऊपर रहें या तुम्हारी बॉडी के अंदर रहें और तुमसे ही अपना NUTRITION लेते रहें बिना तुम्हें नुकसान पहुंचाए। इतनी बातें क्लियर हैं? ठीक है, चलो अब हम आगे पढ़ेंगे कि how do different organisms obtain their food और how NUTRITION takes place in the body of different kind of organisms.
यानी कि अलग अलग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में NUTRITION किस तरह से होता है, अलग अलग ऑर्गेनिजम्स किस तरह से अपने फूड को ऑब्टेन करते हैं, किस तरह से उससे एनर्जी डिराइव करते हैं। तो इसमें हमें तीन ही चीज़ें पढ़नी हैं, प्लांट्स के बारे में, एक छोटे से अमीबा के बारे में और ह्यूमंस के बारे में। Class 10th की बायोलॉजी ऐसी ही है, हम जो भी बात करेंगे वो प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में ही करेंगे। 9th की बायोलॉजी से 10th की बायोलॉजी काफ़ी ज़्यादा ईजी है, बहुत रिलेटेबल है क्योंकि, और इसमें हम सिर्फ प्लांट्स और एनिमल्स की बात करेंगे। ठीक, तो सबसे पहले हम बात करते हैं NUTRITION in plants की, यानी कि प्लांट्स कैसे अपना खाना खुद से बनाते हैं। भाई प्लांट्स क्या करते हैं ऐसा जो अपना खाना खुद से बना लेते हैं? NUTRITION in plants, that how plants take NUTRITION, how plants derive NUTRITION. तो प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के मदद से। फोटोसिंथेसिस, यहाँ पर फोटो का मतलब है लाइट और सिंथेसिस का मतलब है बनाना या फिर टू मेक। प्लांट्स सनलाइट की मदद से अपना खाना प्रिपेयर करते हैं। देखो होता क्या है, जैसे मान लो ये प्लांट है, ठीक है, और ये प्लांट की लीफ है, तो ये जो पूरा फोटोसिंथेसिस खाना बनने बनाने का प्रोसेस है ये प्लांट की लीव्स में हो रहा होता है। लीव्स के सेल्स में ये सारे फंक्शंस हो रहे होते हैं। लीफ के सेल में ना एक ऑर्गेनली होती है जिसको कहा जाता है क्लोरोप्लास्ट। क्या कहा जाता है? क्लोरोप्लास्ट। इस क्लोरोप्लास्ट का कलर होता है ग्रीन, एक ग्रीन पिगमेंट की वजह से जिसका नाम है क्लोरोफिल। ठीक है, प्लांट्स की लीफ जो है वो भी बहुत सारे सेल्स से मिलकर बनी हुई है। उन सेल्स में एक स्पेशल बात होती है विच इज क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट एक ऑर्गेनली है, क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होता है क्लोरोफिल। अब क्या होता है, सनलाइट जो होती है ना, सूरज की रोशनी, क्लोरोफिल इस सूरज की रोशनी को ट्रैप कर लेता है, सनलाइट को अब्जॉर्ब कर लेता है क्लोरोफिल। ठीक, लीव्स के अंदर और इन क्लोरोप्लास्ट के अलावा छोटे-छोटे छेद भी होते हैं जिनको कहा जाता है स्टोमेटा। यहाँ पर छोटे-छोटे छोटे-छोटे छेद होते हैं जिनको कहा जाता है स्टोमेटा। इन स्टोमेटा के थ्रू क्या होता है, जो भी गैस होती है ना, मान लो कोई, कोई भी एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए प्लांट को, तो वो अंदर जाती है, जो भी इधर बना है, जो वेस्ट है या कुछ भी है, वो बाहर जाता है इन छेद की मदद से। तो स्टोमेटा की मदद से होते हैं सारे के सारे गैशियस एक्सचेंज, यानी कि गैसों का और, अ, वाटर की ड्रॉपलेट्स का, वाटर वेपर्स का आदान प्रदान होता है स्टोमेटा की मदद से। स्टोमेटा कुछ इस तरह से दिखता है, कुछ इस तरह से, ठीक है।
ये स्टोमेटा का पोर है, स्टोमेटल पोर, और ये हैं guard cells. Guard cells, guard cells क्या करते हैं, स्टोमेटा को घेरे रहते हैं। स्टोमेटा के आसपास दो बीन जैसे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं जिनको गार्ड सेल्स बोला जाता है। जैसे कि गार्ड एक गेट को खोलने और बंद करने का काम करता है, सिमिलरली ये गार्ड सेल्स ये इंश्योर करते हैं कि स्टोमेटा को कब खुलना है और कब बंद होना है। ठीक, तो क्या होता है, इन स्टोमेटा के थ्रू एटमॉस्फेयर की जो भी कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो प्लांट के अंदर चली जाती है। ठीक है, और इस प्लांट में रूट्स होती हैं, रूट के थ्रू जो पानी है सारा वो भी लीव्स के सेल्स में चले जाता है। तो अब लीफ के सेल, अगर मैं यहाँ पर लीफ का सेल ड्रॉ करूँ तो लीफ के सेल के पास क्या चीज़ें हैं? लीफ के सेल के पास सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड आई है एटमॉस्फेयर से, और फिर इसके पास आया है वाटर, कहाँ से? रूट्स से। साथ में इस सेल में कहीं पे साइड में क्लोरोप्लास्ट ऑर्गेनली है जिसमें क्लोरोफिल है जो कि ऊपर से सनलाइट को अब्जॉर्ब कर रहा है। तो ये जो सनलाइट है ये इस वाटर को तोड़ देती है। ठीक है, सनलाइट क्या करती है, वाटर को तोड़ देती है। किस तरह से? ये वाटर टूट जाता है H प्लस आयंस में और साथ में ऑक्सीजन में। व्हाट हैपन्स इज, एक सेल में लीफ का जो सेल है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी है, क्योंकि एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट ने ली है, एब्जॉर्ब करी है स्टोमेटा के थ्रू, और रूट से पानी एब्जॉर्ब किया है। तो हर एक सेल में कार्बन डाइऑक्साइड भी है, वाटर भी है, क्लोरोफिल भी है जो कि सनलाइट को एब्जॉर्ब कर रहा है। ये जो सनलाइट आई ऊपर से, इसने वाटर को तोड़ दिया H प्लस आयंस में और ऑक्सीजन में। इतनी बात क्लियर है। फिर क्या होता है, ये H प्लस आयंस इस कार्बन डाइऑक्साइड के पास जाके जुड़ जाते हैं। H plus ions carbon dioxide के पास जाके जुड़ जाते हैं। तो क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का H प्लस आयन के साथ रिएक्शन, इसी को हम रिडक्शन बोलते हैं, है ना। When any hydrogen atom attaches with anything तो हम कहेंगे कि उसका रिडक्शन हुआ है। तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होता है और ये कार्बन डाइऑक्साइड रिड्यूस होके C six H twelve O six यानी कि ग्लूकोज बना लेती है, और साथ में ये जो बची हुई ऑक्सीजन है ये इसके साथ ही एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाती है। इतनी बात आपको समझ आई? एक और बार रिपीट करूँ, हर एक प्लांट की लीफ में बहुत सारे सेल्स होते हैं, उस हर एक सेल में कार्बन डाइऑक्साइड होती है। कहाँ से होती है आपको पता है? वाटर भी गया होता है, आपको पता है कहाँ से। सनलाइट अब्जॉर्ब हुई, वाटर टूट गया H प्लस और ओ ओ टू में, हाइड्रोजन आयन्स और ऑक्सीजन में। ये हाइड्रोजन आयन कार्बन डाइऑक्साइड के साथ चिपक के ग्लूकोज बना दी और वो ऑक्सीजन साथ में रिलीज हो गई। इजी। अब इसी प्रोसेस में जो स्टेप्स हैं उसको नाम दे दिया गया। चलो देखते हैं। सबसे पहला बात हुआ स्टेप्स, अगर हम बात करें स्टेप्स ऑफ फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस के मेन स्टेप्स क्या क्या हैं, ठीक। और ये एक और बात, ये जो ग्लूकोज है ये खाना है, ग्लूकोज इज फूड, ठीक। पहला स्टेप हुआ एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन यानी कि जो क्लोरोफिल था उसने सनलाइट को एब्जॉर्ब किया। उसके बाद हुआ कन्वर्जन। उसके बाद हुआ कन्वर्जन। कैसे? ये जो सन से आने वाली लाइट एनर्जी थी, इस लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया गया। लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी एटीपी, एटीपी एक एनर्जी की फॉर्म है, इस एटीपी में कन्वर्ट किया गया, ठीक। फिर क्या हुई? स्प्लिटिंग, क्योंकि डायरेक्टली सनलाइट स्प्लिट नहीं कर सकती है ना, सीधा सनलाइट वाटर को स्प्लिट थोड़ी ना कर सकती है, इसलिए पहले लाइट एनर्जी से केमिकल एनर्जी का कन्वर्जन हुआ। उसके बाद हुई स्प्लिटिंग। स्प्लिटिंग किसकी? एच टू ओ, वाटर की स्प्लिटिंग हो गई H प्लस आयंस में और साथ में ऑक्सीजन। फिर आखिरी प्रोसेस हुआ रिडक्शन, किसका? कार्बन डाइऑक्साइड का। ये जो कार्बन डाइऑक्साइड थी इसके साथ ये H प्लस आयंस आके जुड़ गए और इन्होंने बना दिया C six H twelve O six. इसका नाम है ग्लूकोज और इसे हम आम भाषा में कहते हैं फूड, यानी कि खाना। और साथ में ये जो ऑक्सीजन गैस है ये यहाँ से रिलीज़ हो गई। तो ये होता है आपका। इस तरह से जो प्लांट्स हैं वो ग्लूकोज के फॉर्म में अपना खाना खुद बनाते हैं। तो प्लांट्स कुछ ग्लूकोज को इस्तेमाल कर लेते हैं अपने बॉडी अपने फंक्शंस करने के लिए, और कई सारे ग्लूकोज को ये स्टोर कर लेते हैं स्टार्च के फॉर्म में। कई सारे ग्लूकोज को ये अपनी बॉडी में स्टोर कर लेते हैं। और अगर किसी हर्बीवोर को कभी भूख लगी या किसी भी ऑर्गेनिज्म को खाने की ज़रूरत होती है तो फिर वो आते हैं और प्लांट्स को तोड़ के ले जाते हैं। जहाँ पर भी प्लांट ने स्टोर किया होता है ना अपना खाना, जैसे कि कई सारे प्लांट्स अपनी रूट में स्टोर करते हैं तो हम उनकी रूट खा लेते हैं, कई सारे अपने स्टेम में स्टोर करते हैं तो हम उनकी स्टेम खा लेते हैं। तो प्लांट्स ने खाना स्टोर किया होता है स्टार्च के फॉर्म में, तो हम उन्हें खा लेते हैं। तो plants are producers because they are the ultimate source of energy. और कोई ग्लूकोज नहीं बनाना अर्थ पे, सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स ही बना रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये चीज़ें होती हैं, इस तरह से प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं by the process of photosynthesis. अब इस फोटोसिंथेसिस में अब मैं आपको कुछ मोटी मोटी बातें लिखवा रही हूँ, साथ में नोट कर लेना।
एक बार जो भी हमने पढ़ा NUTRITION IN PLANTS को, उसको सम अप कर देते हैं। प्लांट्स में NUTRITION कौन से प्रोसेस की मदद से होता है? फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस यानी कि लाइट के प्रेजेंस में प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं। ये वो कैसे करते हैं? प्लांट्स क्या करते हैं, पहले एब्जॉर्ब किसे? सनलाइट को। प्लांट्स करते हैं सनलाइट को अब्जॉर्ब, पहला प्रोसेस होता है एब्जॉर्प्शन। फिर सेकेंड स्टेप जो है वो होता है कन्वर्जन, यानी कि सनलाइट जो है, ये सन से जो एनर्जी आई है, इस लाइट एनर्जी को पहले केमिकल एनर्जी में चेंज किया जाएगा। केमिकल एनर्जी क्या? एटीपी। एटीपी के फॉर्म में इस एनर्जी को चेंज किया जाएगा। उसके बाद होगी स्प्लिटिंग, यानी कि रूट ने जो भी पानी अब्जॉर्ब किया है वो पानी अगर सेल्स तक गया है तो उस पानी को तोड़ दिया जाएगा H प्लस आयंस में और ऑक्सीजन में। फिर उसके बाद होगा रिडक्शन। किसका रिडक्शन होगा? प्लांट्स ने एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी तो ली है जो कि सेल्स के पास है, वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ ये हाइड्रोजन आयंस जुड़ जाएंगे और ये बना लेंगे C six H twelve O six जो कि है ग्लूकोज, ठीक। और इसे ही हम फूड कहते हैं आम भाषा में। और ये जो ऑक्सीजन गैस है ये एटमॉस्फेयर में हो जाएगी रिलीज। ये तो बात हो गई जो भी स्टेप्स हैं। अगर हम बात करें common equation of photosynthesis, equation of photosynthesis, तो हम किस तरह से लिखते हैं इसको? इसे हम लिखेंगे six molecules of carbon dioxide, six molecules of carbon dioxide react with twelve molecules of water, twelve molecules of water in the presence of sunlight and chlorophyll to form one molecule of glucose, C six H twelve O six. इसके नीचे लिख दो glucose along with six molecules of oxygen and six molecules of water. क्या होता है कि छः कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स बारह वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ रिएक्ट करते हैं, पर यहाँ एक्चुअली में सीधा वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। ये वाटर पहले स्प्लिट होता है H प्लस और O2 में, ठीक है। उस H प्लस के साथ ये कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्ट करती है। ये अंदर की बात है, ये आप लोगों को और मेरे को पता है, ठीक है। पर इक्वेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस आएगी तो आपको ये लिखनी पड़ेगी। Six molecules of carbon dioxide react with two, twelve molecules of water in the presence of sunlight and chlorophyll, उससे बनता है ग्लूकोज, ऑक्सीजन और वाटर। ये कार्बन डाइऑक्साइड होती है गैस के फॉर्म में, ये वाटर होता है लिक्विड के फॉर्म में, ये ऑक्सीजन होती है गैस के फॉर्म में और ये वाटर होता है गैस के फॉर्म में, ठीक है।
याद नहीं हो तो बहुत तरीका है, बहुत आसान। तुम्हें पता है कार्बन डाइऑक्साइड वाटर रिएक्ट तो करते ही था, तो पता है यहाँ पर छः बारह और उस तरफ छः छः, सिर्फ ग्लूकोज एक बनेगा, इतना याद रखना, ठीक। इतनी बात समझ आई। ये बात हो गई हमारी इक्वेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस की। फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के लिए एक और बात जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि है ऑर्गेनली क्लोरोप्लास्ट। ये फोटोसिंथेसिस का जो भी कार्यक्रम है ये कौन सी ऑर्गेनली में हुआ है सेल की? क्लोरोप्लास्ट में, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट में एक खास चीज़ है विच इज़ क्लोरोफिल. और ये क्लोरोफिल क्या कर रहा है? क्लोरोफिल क्या करता है भाई? सनलाइट को अब्जॉर्ब करता है क्लोरोफिल। सनलाइट एब्जॉर्ब होती है तब जाके स्प्लिटिंग होती है हाइड्रोजन आयंस पे और ऑक्सीजन में, और ये हाइड्रोजन जाके कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन करवा पाता है। तो क्लोरोप्लास्ट ऑर्गेनली में ये सारा कार्यक्रम चल रहा होता है। फिर उसके बाद स्टोमेटा का भी बहुत जिक्र होता है, क्योंकि स्टोमेटा से ही तो सारी चीज़ें अंदर और बाहर जा रही होती हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जो सेल्स तक आई वो स्टोमेटा की मदद से ही तो आई, ऑक्सीजन जो एटमॉस्फेयर में जाएगी वो स्टोमेटा की मदद से ही तो जाएगी। स्टोमेटा क्या होते हैं? दे आर बेसिकली पोर्स, छोटे छोटे छेद होते हैं लीव्स में, और ये छेद जो हैं बीन लाइक स्ट्रक्चर्स यानी कि गार्ड सेल्स से सराउंड होते हैं। गार्ड सेल्स मेक श्योर करते हैं कब स्टोमेटा खुलेगा कब बंद होगा। जब प्लांट को अब कार्बन डाइऑक्साइड की और ज़रूरत नहीं है, स्टोमेटा बंद। जब प्लांट को चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड, इसको करना है रिडक्शन, भाई ग्लूकोज बनाना है, तो स्टोमेटा खुल जाएगा। तो अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से बड़े आसानी से स्टोमेटा खुलता है और बंद हो जाता है। इसके बाद हम अगर बात करें तो इम्पॉर्टेंट जो है वो ये है कि सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर से प्लांट का नहीं चलता है। जैसे कि हमारी बॉडी में सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन खाने से नहीं चलता है ना, विटामिन की भी ज़रूरत होती है ना, वैसे ही प्लांट्स को कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के अलावा कुछ और चीज़ें भी चाहिए होती हैं, जैसे कि नाइट्रोजन, जैसे कि फॉस्फोरस, जैसे कि पोटेशियम, जैसे कि मैग्नीशियम। ये सारी चीज़ें मैन्योर से या तो फर्टिलाइज़र से हमारी प्लांट्स को मिल जाते हैं, मैन्योर और फर्टिलाइज़र के फॉर्म में, या फिर जो हमारी ज़मीन होती है ना उसमें भी बहुत सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो ये सब पानी में घुलकर प्लांट्स के रूट्स अब्जॉर्ब कर लेती हैं। और ये जो नाइट्रोजन है ये प्लांट्स डायरेक्टली नहीं ले सकते, हमने ये पढ़ा था ना नाइन्थ क्लास में, नाइट्रोजन को प्लांट्स और एनिमल्स डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते। पहले नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स में कन्वर्ट किया जाता है, उसी के बाद ऑर्गेनिजम्स इसको ले सकते हैं, इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें थी कि प्लांट को किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, क्या क्या होता है, किस तरह से प्लांट की बॉडी में NUTRITION प्रोसेस टेक प्लेस करता है। तो जो फोटोसिंथेसिस है उससे हमारा क्या क्या बना, ग्लूकोज बना, ऑक्सीजन बनी, ये दो मेन चीज़ें हैं, बाकी एंड प्रोडक्ट जो निकला वो निकला। ये ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में दे देता है प्लांट, थोड़े इस्तेमाल करता है, और ये फूड भी थोड़ा इस्तेमाल करता है और बाकी सब स्टोर करके रख लेता है स्टार्च के फॉर्म में।
इतनी बातें क्लियर हैं? तो इस तरह से प्लांट अपने NUTRITION को अंजाम देता है। इसके बाद हमें पढ़ना है NUTRITION इन अमीबा, यानी कि अमीबा कैसे फूड को इनटेक करता है, और NUTRITION in human beings, human beings में खाना कैसे खाया जाता है, कैसे, क्या-क्या प्रोसेस है, क्या-क्या स्टेप्स है जिससे ह्यूमन बींग्स अपने खाने को ऑब्टेन करते हैं। पर आगे बढ़ने से पहले हम कुछ MCQs कर लेते हैं, पता तो चले आप लोगों को कितना समझ आया और कितना नहीं। ठीक है, अब हम करेंगे MCQs। हम्म, तो हमारा पहला क्वेश्चन है, dash liberated during photosynthesis comes from water. Options हैं ऑक्सीजन, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड और ग्लूकोज। यानी कि फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में जो ये डैश निकलती है ये एक्चुअल में वाटर से आती है। तुम खुद सोचो क्या होता था कि क्लोरोफिल प्रेजेंट होता था हमारी लीफ में और क्लोरोफिल सनलाइट को अब्जॉर्ब करता था, और हर एक लीफ सेल के पास जो पानी गया है सनलाइट उस पानी को तोड़ देती थी। किस में? H प्लस आयंस में और ऑक्सीजन में, O2। ये H प्लस आयंस तो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके उसका रिडक्शन करा देते थे और ग्लूकोज बना लेते थे, और ये oxygen as it is atmosphere में रिलीज हो जाती थी। सो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में ये जो डैश निकलती है ये वाटर से आती है। क्या भाई, क्या वाटर से आता है? एक ही चीज़ तो है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन लिबरेट जो होती है गैस के फॉर्म में ये वाटर से आती है। तो oxygen is the correct option here, A is the correct option. यहाँ पर तुम बोलोगे कि ग्लूकोज क्यों नहीं भाई, पानी से ग्लूकोज भी तो आया है, पानी से H प्लस आयन आया फिर उसका रिडक्शन हुआ तो ग्लूकोज भी तो बना, पर यहाँ पर लिबरेटेड शब्द का इस्तेमाल किया गया है। शब्द <laughs> लिबरेटेड शब्द का इस्तेमाल किया, लिबरेटेड यानी कि गैस के फॉर्म में निकलना। तो glucose is not in the form of gas, oxygen only is in the form of gas. तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के दौरान ऑक्सीजन ही एक ऐसी गैस है जो कि वाटर से आती है। वाटर का ब्रेकडाउन होता है H प्लस और O2 में, H प्लस रिडक्शन करवा देता है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलकर ग्लूकोज बनाता है और ये ऑक्सीजन डायरेक्टली लिबरेट हो जाती है हमारे एटमॉस्फेयर में। ठीक, अगला question, from which structure the free oxygen gas produced during photosynthesis is released? Photosynthesis के दौरान जो गैस निकलती है वो कौन से स्ट्रक्चर से एटमॉस्फेयर से बाहर निकलती है? तो मैंने आपको बताया स्टोमेटा।
स्टोमेटा ही एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिससे कि सारे गैशियस एक्सचेंज होते हैं। फोटोसिंथेसिस के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड जो अंदर आती है वो भी स्टोमेटा से आती है, जो ऑक्सीजन बन के बाहर जाती है वो भी स्टोमेटा के थ्रू होता है। तो फ्री ऑक्सीजन गैस जो फोटोसिंथेसिस के दौरान बनती है वो स्टोमेटा के थ्रू होते हुए बाहर जाती है। तो stomata is the correct option here. चौथा क्वेश्चन है, the internal energy reserve in autotrophs is dash. Internal energy reserve यानी कि ऑटोट्रॉफ्स, ऑटोट्रॉफ्स के लिए एनर्जी रिजर्व क्या है? ऑटोट्रॉफ्स किस फॉर्म में अपनी एनर्जी को स्टोर करते हैं? मैंने आपको बताया ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION में जो प्लांट्स हैं वो अपना खाना खुद बनाते हैं, फोटोसिंथेसिस करके ग्लूकोज बनाते हैं, राइट? और ये ग्लूकोज को स्टार्च के फॉर्म में अपनी बॉडी में स्टोर कर लेते हैं और इस स्टार्च से ही वो अपनी एनर्जी को ऑब्टेन करते हैं। तो starch is the correct option here, C. अगला क्वेश्चन है, which of the following statements about autotrophs is incorrect. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ऑटोट्रॉफ्स के लिए इनकरेक्ट है? स्टेटमेंट्स हैं, they synthesize carbohydrates from carbon dioxide and water in the presence of sunlight and chlorophyll. हाँ, ऑटोट्रॉफ्स यही तो करते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स बनाते हैं। Glucose is a carbohydrate, glucose is a carbohydrate. अगर कहीं लिखा आए कि प्लांट्स कार्बोहाइड्रेट बना रहे हैं तो कंफ्यूज मत होना, glucose is also a carbohydrate, sugar भी बोलते हैं इसको हम। तो क्वेश्चन है, आ, हाँ, स्टेटमेंट थी कि they synthesize carbohydrates from carbon dioxide, water in the presence of sunlight and chlorophyll. This is absolutely correct statement. यही तो होता है, प्लांट्स कार्बोहाइड्रेट्स ही तो बनाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर और सनलाइट और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में। ये ऑप्शन एकदम करेक्ट है। अगला ऑप्शन है they store carbohydrate in the form of starch, ये भी सही है, वो कार्बोहाइड्रेट स्टोर करते हैं स्टार्च के फॉर्म में। अगला ऑप्शन है they convert carbon dioxide and water into carbohydrates in the absence of sunlight. ऐसा होता है क्या? प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को कार्बोहाइड्रेट्स बना देते हैं बिना सनलाइट के। This option is correct. तो सी आपका सही जवाब है, क्योंकि ऐसा नहीं करते। आपसे यही पूछा गया था कि ये ऑटोट्रॉफ्स के लिए कौन सी बात गलत है इनमें से, तो C is the correct option here. Next question है sixth question, which among the following organisms show parasitic nutrition. इनमें से कौन सा ऑर्गेनिज्म पैरासाइटिक NUTRITION को फॉलो करता है या कौन सा दिखाता है parasitic mode of NUTRITION? Options हैं कैस्कटा, बैक्टीरिया, अमीबा और गोट। तो amoeba holozoic mode of NUTRITION को फॉलो करता है, बैक्टीरियाज काफ़ी सारे सैप्रो सैप्रोफाइट्स होते हैं और goat holozoic mode of NUTRITION को फॉलो करता है। तो कस्कटा, कस्कटा को हम हिंदी में अमर बेल भी बोलते हैं। किसी भी प्लांट के ऊपर ये जाके चिपक जाती है और उसी से अपना NUTRITION डिराइव करती रहती है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है ए, कस्कटा। चलो अगला सवाल है, in which of the following groups of organisms food material is broken down outside the body and absorbed. इनमें से कौन से ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनकी बॉडी के बाहर फूड टूटता है और फिर उसका अब्जॉर्प्शन होता है। तो मैंने आपको बताया था सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ NUTRITION में यही होता था। और जो भी ईस्ट, मशरूम और मोल्ड और ये जितनी भी सारी चीज़ें हैं, फंगस, ये सभी सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION को फॉलो करते हैं। इनमें क्या होता है, बॉडी के बाहर फूड का ब्रेकडाउन होता है, फिर ये उसे अब्जॉर्ब करते हैं। तो ऑप्शन है पहला मशरूम, ग्रीन प्लांट्स और अमीबा। नहीं तो मशरूम सेप्रोट्रॉफिक है, ग्रीन प्लांट ऑटोट्रॉफ्स हैं और अमीबा तो होलोजोइक मोड ऑफ NUTRITION को फॉलो करता है। This is not the correct option. अगला है ईस्ट, मशरूम और bread mould. This is the correct option. Yeast, mushroom और ब्रेड मोल्ड तीनों ही सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION को फॉलो करते हैं। तीनों में ही बॉडी के बाहर खाना टूट जाता है, फिर उसके बाद उसका अब्जॉर्प्शन किया जाता है। चलो यहाँ पर B is the correct option. अगला सवाल है सिलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट। आपको इनमें से कोई भी करेक्ट स्टेटमेंट चुननी है। पहला है heterotrophs do not synthesize their own food. Heterotrophs अपना खाना खुद नहीं बनाते, ये करेक्ट है। अगला है heterotrophs utilize solar energy for some photosynthesis. Heterotrophs sunlight का इस्तेमाल करते हैं अपना खाना बनाने के लिए? नहीं जी, हेटरोट्रॉफ्स तो किसी और के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने खाने के लिए। तो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट चुननी थी। ओके, तो this is the incorrect statement. Heterotrophs synthesize their own food, ये भी इनकरेक्ट है statement. Heterotrophs are capable of converting carbon dioxide and water into carbohydrates, ये भी गलत स्टेटमेंट है। तो पहली स्टेटमेंट जो थी कि हेटरोट्रॉफ्स अपना खाना खुद नहीं बनाते, this is the correct statement here और A is the correct option. अच्छा, अब इसके बाद के जो क्वेश्चंस हैं ये NUTRITION इन अमीबा और NUTRITION इन ह्यूमन बींग्स के ऊपर हैं, तो उन्हें हम डिस्कस नहीं करेंगे। यहीं तक थे MCQs जितना हमने पढ़ा उसके बारे में। NUTRITION इन एनिमल्स या NUTRITION in human beings, NUTRITION in human beings और NUTRITION in amoeba. NUTRITION in amoeba तो बहुत छोटा सा है, NUTRITION in human beings is so vast और उसे बहुत डिटेल में पढ़ना ज़रूरी है। बहुत सारी बातें हैं, छोटी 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 बातें जिनसे क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, तो मैं चाहती हूँ कि मैं उसका एक सेपरेट वीडियो बना दूँ। यहाँ तक हमने क्या क्या रिवाइज कर लिया। लाइफ प्रोसेस क्या होते हैं, चार मेन लाइफ प्रोसेस होते हैं। कौन कौन से? NUTRITION, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्टेशन और एक्सक्रीशन। इतना तो याद हो जाना चाहिए अब, है ना। चार लाइफ प्रोसेस होते हैं, NUTRITION, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्टेशन, एक्सक्रीशन। हमने किसी और की बात नहीं करी, हम NUTRITION पढ़ रहे हैं। NUTRITION यानी कि खाना खाना। दो मोड ऑफ NUTRITION होते हैं, ऑटोट्रॉफिक, हेटरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक में खुद से खाना बनाते हैं ऑर्गेनिजम्स, हेटरोट्रॉफिक में डिपेंड करते हैं किसी और के ऊपर। ऑटोट्रॉफिक में फोटोसिंथेसिस की मदद से खाना बनता है, एक कीमोसिंथेसिस की मदद से बनता है। प्लांट्स फोटोसिंथेसिस फॉलो करते हैं, कैसे करते हैं वो सारी बातें हमने देख ली। हेटरोट्रॉफिक मोड ऑफ NUTRITION में होलोजोइक, सैप्रोफाइटिक, पैरासाइटिक, इतनी बातें हमने क्लियर कर ली हैं अभी। और NUTRITION इन प्लांट्स भी हमने पूरा पढ़ लिया है। अभी हमारा बचा है NUTRITION इन अमीबा और NUTRITION इन ह्यूमन बींग्स।
इस चीज़ को हम आगे आने वाले वीडियोस में करेंगे विद MCQs। अभी तक आपको इस सेशन में कोई भी डाउट है तो उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। आपसे मिलेंगे हम आगे आने वाले वीडियोस में। Till then bye bye.